हेलो दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल चलिए जानते हैं इंडिया में बहुत बहुत स्वागत हैं दोस्तों और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे सिबिल स्कोर को किस तरीके से इंक्रीज कर सकते हैं आप अगर आपके पास सिबिल स्कोर है ही नहीं यानि आज तक अगर आपने कोई लोन नहीं ले रखा है और लोन ना लेने की वज़े से आपका कोई भी सिबिल स्कोर नहीं बन रखा है तो दोस्तों किस तरीके से आप अपने सिबिल स्कोर को जनरेट करेंगे और अगर जल्दी उसको बढ़ाना चाहते हैं तो क्या एक टक्निक ह है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा तो उस तरीके से आप अपने सिबिल स्कोर को काफी उचा कर सकते हैं जल्दी और कई सारे लोन आप ले सकते हैं चाहाए वो credit card हो, चाहाए वो home loan हो, किसी भी तरीके का लोन आप बैंकों से ले सकते हो लेकिन शुरू में आपको सिबिल स्कोर जन्रेट करना पड़ेगा तो दोस्तों अगर आपके पास जीरो सिपिल स्कोर दिखा रहा है कोई भी आपने कभी लोन नहीं ले रखा है तो आप जाकर के कोई भी कंजूमर लोन ले ले किसी भी फाइनेशल इंस्टूट से बैंक नहीं देता लेकिन आपको कई ऐसे फाइनेशल इंस्टूट है वो आपको लोन प्रोवाइट करते हैं थोड़ा इंटरस्ट चरूर जादा होता है तो आप कंजूमर लोन ले लीजे जाकर के चाहे मुबाइल ले लीजे फ्रिज ले लीजे कंप्यूटर लैप्टॉप यह कोई भी आइटम आप खरीद करके फाइनेश करवाकर अपने सिबिल स्कोर को सुरू कर सकते हैं और टाइम तू टाइम इसकी पेइमेंट कर दें जो टाइम है उसको कम रखे च्छै महीने से ज्यादा ना रखे उसकी किस्ट तीन महीन इसक NFC क्रेडिट कार्ड बन वाले कैंज सारे बैंक आपको FDK अगेंस to debit card यह तो दोस्तों जो credit card होता है वो सिबिल के उसमें चला जाता है और जोबी आप पेइमेंट टू टायम कर रहे होते है या खर्च कर रहे होते हैं वह से तो वो civil score में count हो रहा होता है और credit card का जो civil score है जो payment है वो बहुत तेजी से बढ़ती है और आपको कई जगा से loan मिलना easy हो जाता है तो अपने civil score को आप तेजी से अगर increase करना चाते है तो FDK against credit card बना ले और time to time payment करें तो दोस्तों ये जान करें आपको अगर अच्छी लगी हो तो like करेंगा शेयर करेंगा मेरे चैनल को subscribe करेंगा जै हिन जै भारव